Press the bell icon of the Epaathshaala channel and never miss another update. So now we are back with the new MCQ series. Class 11th की बच्चों ये हिस्ट्री का लास्ट चैप्टर है 11th, जिसे आप आधुनिकीकरण के रास्ते बोलते हैं। इस चैप्टर से रिलेटेड अगर आपको वीडियोस देखनी है तो उसका वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं। इस चैप्टर से रिलेटेड अब हम एमसीक्यू देखने की कोशिश करेंगे। तो मेरा नाम विजय है और आपका Epaathshaala में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप चैनल पे नए हैं then subscribe our channel, ताकि आपको सभी चीज़ों की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। क्वेश्चन नंबर वन की बात करेंगे। आप जानते हैं कि चाइना की एक ऐसी नदी है जो दुनिया की सबसे बड़ी नदियों में से एक आती है। तो वही एमसीक्यू है क्वेश्चन नंबर वन का कि आपको थर्ड लार्जेस्ट रिवर बतानी है वर्ल्ड की, यानी कि पूरे संसार की, दुनिया की, जहां पर वो चाइना के अंदर फ्लो होती है, उसका नाम क्या है, है ना। तो पर्ल नदी, शी न, शी नदी, यत्सांग नदी और पील नदी। तो पीली नदी, ये दो नदियां हैं जो अलग अलग नाम से भी पुकारी जाती हैं चाइना के अंदर। तो एट प्रेजेंट टाइम इसका नाम आप देखते हो यत्तांगसी नदी बोलते हैं, जैसे आप चाइनीज़ लैंग्वेज में अगर बोलेंगे तो चांग सियांग बोलेंगे इस नदी को। ये दुनिया की सबसे बड़ी नदियों में से एक आती है और ये तीसरे नंबर की नदी है। बहुत सारे इलाकों को ये कवर करती है, आप देख सकते हो, और बहुत सारी चाइनीज़ की सिटीज़ को भी ये कवर करती है। लोकेशन चाइना है, आपको फाइंड आउट करना है, कमेंट करके ये बताना है कि अगर ये दुनिया की सबसे बड़ी नदी है तो इस नदी का फ्लो कितने किलोमीटर के अंदर चाइना के अंदर होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक आ सकता है। तो क्वेश्चन नंबर ये पहले का आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात कर ले कि कभी भी ऐसा राष्ट्रपति अगर आपने देखा हो जिसका इस्तीफा मांगने के लिए नागरिकों ने कैंडल लाइट प्रोटेस्ट करा हो, तो ऐसा कोरिया में एक बार हुआ था। इसी वजह से क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो आपको बताना है आंसर वो क्या है। चार पॉइंट दिए हुए हैं और कोरिया का एक ऐसा राष्ट्रपति जिसके इस्तीफे के लिए कैंडल लाइट विरोध हुआ था, कैंडल लाइट विरोध के थ्रू ही कहा गया था कि इसका इस्तीफा मिलना चाहिए, इसे राष्ट्रपति की पोस्ट में नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों राष्ट्रपति उस समय पे ये आप वुमेन बोल सकते हैं, ये एक वुमेन थे जिसे आप पार्क ग्वेन हाई बोलते हैं। तो ये थोड़ा सा अजीब सा नाम मैं बोल सकता हूँ, लेकिन इसका आंसर बी है। ये अट्ठारहवीं प्रेसिडेंट थी उस टाइम पीरियड पे जिस समय पे क्या कहते हैं इन्हें हटाया गया था, और ये अब क्या कहते हैं नहीं है, तो इसीलिए इनके लिए कैंडल लाइट प्रोटेस्ट हुआ था। मतलब दुनिया है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, तो इसलिए इसका आंसर बी है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात कर लेते हैं। कोरिया वॉर हुआ था एक टाइम पीरियड में, इसमें साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया दो हिस्सों में बट गए थे। तो जब साउथ कोरिया बट चुका था तो साउथ कोरिया को आर्थिक सहायता कौन से देश के थ्रू मिल रही थी? यूएसए, यूएनओ, जापान या चाइना? तो कोरिया को हेल्प कर रहा था यूएसए। क्यों? क्योंकि 1900 उस टाइम पीरियड पे देख सकते हो 1950 से 1953 के बीच में ये वॉर चल रहा था।
साउथ कोरिया को अगर यूएसए हेल्प कर रहा था तो नॉर्थ कोरिया को कौन हेल्प कर रहा था? तो आपको ये भी फाइंड आउट करना है। चलो ये फाइंड आउट मत करिए, मैं आपको बता देता हूँ यूएसएसआर। अबे यूएसएसआर क्या है? यूएसएसआर अब कंट्री रही नहीं, 1990 के बाद ये कंट्री रशिया बन गई थी, तो इसीलिए उस समय यूएसएसआर थी। बहुत कंट्रियों को मिला के कंट्रियां बनाई गई थी, जिसे यूएसएसआर बोला गया था। उस समय वो नॉर्थ कोरिया की मदद कर रही थी और साउथ कोरिया की इकोनॉमिक मदद कर रहा था यूएसए। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात कर लेते हैं। जापानियों ने अपनी लिखित लिपि का आधार किसको बताया? दैट मीन्स जापान का जो भी रिटर्न स्क्रिप्ट है या उन्होंने किससे उधार लिया है, तो ऐसा कहा जाता है क्योंकि जापान का अटैचमेंट ज़्यादातर चाइना से है, दैट इज़ वाई चाइना से ही इनका जिस तरीके से चाइनीज़ लैंग्वेज लिखी जाती है और उसी आधार पे ही जापानीज़ लैंग्वेज भी लगभग लिखी जाती है। मैं बोल सकता हूँ लगभग चीज़ें सेम ही है, तो इसीलिए इसका आंसर जो है वो ए है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात कर लेते हैं। यहाँ पे कॉमोडोर मैथ्यू पेरी करके इनका नाम था। असल में ये अठारह सौ तिरपन में एक व्यापारी बन के जापान के अंदर यात्रा करने के लिए आए थे और इससे जापान को फ़ायदा हुआ क्या था, फ़ायदा हुआ था या नुकसान हुआ था? या कॉमोडोर मैथ्यू पेरी जब जापान अपनी यात्रा करने के लिए आए थे अठारह सौ तिरपन में, तो उसके इमीडिएट यानी कि तत्कालिक परिणाम हमें क्या देखने को मिले? क्या देखने को ये मिले कि जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका जो है उनके बीच में एक अच्छा गठबंधन हो गया, या जापान और पश्चिमी देशों के साथ व्यापार डेवलप्ड हो गया, या जापान और अमेरिका के बीच युद्ध हो गया, या जापान के अंदर मैं बोल सकता हूँ जो बढ़त था अलगाववाद, मतलब अलगाववाद की बढ़त जो थी वो बढ़ने लग गई थी। तो सही मायने में यूएसए से आए हुए जापान मैथ्यू पेरी स्नेल्ड करके जापान पहुंचे थे। उनका मेन मकसद ये था कि व्यापार को बढ़ाना, तो दैट इज़ वाई पश्चिमी देशों के साथ जापान का व्यापार उस समय पे डेवलप हुआ था अठारह सौ तिरपन के बाद। सो दैट इज़ वाई इसका आंसर जो है वो बी है। क्वेश्चन नंबर अगर हम देख लें सिक्स्थ की, तो जापान के अंदर लग्जीरियस गुड ज़्यादातर कहाँ से इंपोर्ट किए जाते हैं, कहाँ से लिए जाते हैं, तो आपको ये जानना ज़रूरी है क्योंकि अभी उनको बताया मैंने आपको कि चाइना से ही उनका रिलेशन ज़्यादा है, दैट इज़ वाई यहाँ पे आंसर भी चाइना ही है। लग्जीरियस चीज़ जैसे कि कार हो गया और उसके बाद मोबाइल फ़ोन हो गए, बहुत सारी चीज़ ऐसी हो सकती है जो इंसान को लग्जीरियस फील कराती हों, वो सारी चीज़ें ज़्यादातर वो चाइना से ही ख़रीदते हैं, ठीक है, या वहाँ से ही सामान आता है। दैट इज़ वाई इसका आंसर जो है वो ए है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर देखो, रेशम एक ऐसा सिल्क उद्योग था जो अर्ली टाइम पीरियड पे कॉटन के रूप में इस्तेमाल होता था, उससे बहुत सारी गर्म चीज़ें बनती थी। लेकिन बाद में चाइना के लोगों ने ये देखा कि रेशम का उद्योग जो है उससे बहुत महंगा उन्हें पड़ रहा है इंपोर्ट करने के लिए। तो रेशम के ऑपोजिशन में मैं कह सकता हूँ, ये ऑप्शन में उन्होंने किस चीज़ का डेवलपमेंट करा था, तो निशिजिन एक तरीके का कॉटन होता है जो महीन कॉटन होता है चाइना के अंदर मिलता है, और उन्होंने उसका विकास यानी कि मैं कह सकता हूँ उसकी एग्रीकल्चर करनी चालू कर दी थी। निशिजिन एक तरीके का कॉटन ही है, सिल्क ही है, और वो अब इस्तेमाल होता है बहुत बड़ी मात्रा के अंदर, कहाँ पे, चाइना में, और जापान में भी इसका इस्तेमाल लगभग देखने को मिलता है रेशम के ऑप्शन में। क्वेश्चन नंबर एट की बात कर ले, यहाँ पे when did the Chinese Community Party emerge victorious form in the civil war in, यानी कि चाइनीज कम्युनिटी पार्टी कब गृह युद्ध के बाद जो थी विजयी हो पाई। असल में चाइना के अंदर 1945 के अंदर सिविल वॉर जैसी सिचुएशन हो रखी थी और फाइनली उन्होंने उसके युद्ध के बाद देखा गया कि लगभग उन्नीस सौ उनचास में जाके इन्होंने गृह युद्ध को ख़त्म करा और वहाँ पे चाइनीज़ कम्युनिटी पार्टी वहाँ पे बनी। और जब चाइनीज़ कम्युनिटी पार्टी वहाँ पे जाके बनी तो पहले प्रीमियर आप देख सकते हो जू एन लाई जो बने थे, पहले उस देश के प्रधानमंत्री बने थे, और उसके बाद इन्होंने भारत के अंदर भी सफ़र किया था। ये आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे। दैट इज़ वाई इसका आंसर जो है वो एट, एट का आंसर जो है वो बी है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात कर ले, चीन और जापान में ऐतिहा-, इतिहास लिखने की एक लंबी परंपरा क्यों है? दैट मीन्स हिस्ट्रिकल राइटिंग लिखने का एक लॉन्ग ट्रेडिशन जापान या चाइना दोनों में हमें देखने को क्यों मिलता है? तो सही मायने में वहाँ पे एक कारण यही हो सकता है, because they had common tradition, because they have an important guide for the ruler, because their ruler had a historical mindset. तो यहाँ पे असल में वहाँ पे जो लोग इतिहास लिखते हैं, मेन उनका मकसद है कि जितने भी रूलर आए उनके लिए गाइडलाइन बन जाए, रूल्स एंड रेगुलेशन बन जाए। दैट इज़ वाई इतिहास जापान में और चाइना के अंदर बहुत लंबे समय से लिखा जा रहा था। और आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट ये बता दूं कि सबसे पहले चाइना के अंदर ही यानी कि चीन में ही सबसे पहले लिखने की परंपरा आई थी, उसके बाद यूरोप में फिर दूसरे कॉन्टिनेंट में जाना चालू हुआ था। अब क्वेश्चन नंबर टेन की बात कर ले, अभिलेख को बनाए रखने के लिए, डायनेस्टिक हिस्ट्री को बनाए रखने के लिए लिखने के लिए शासक काम क्या करता था, क्योंकि खुद तो लिखने बैठेगा नहीं, तो सही मायने में वो क्या करता है, एक तरीके के विभाग यानी कि डिपार्टमेंट बना देता है, ऑफिशियल डिपार्टमेंट बना देता है, और ये विभाग की स्थापना करने के लिए इन चीज़ों को करता रहता है। सो दैट इज़ वाई इसका आंसर जो है वो सी है। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात कर ले, प्राचीन भारतीय प्रारंभिक प्राचीन चीन के अंदर जो बड़े इतिहासकार माने जाते हैं, जिन्होंने बहुत कुछ लिखा था, वो कौन थे? तो आप देख सकते हैं इन्हें आप सीमा क्वेन बोलते हैं। ये बहुत ही फेमस व्यक्ति थे जो हान एम्पायर से बिलोंग करते थे। 145 BCE के टाइम पीरियड से 135 CE के टाइम पीरियड पे थे। बहुत बड़े हिस्टोरियन माने जाते हैं। He is known for records for the grand historian. ये एस्ट्रोलॉजर थे, हिस्टोरियन थे, पोएट थे, सब कुछ थे। और ये आफ्टर 91 बीसी के बाद में जाके इनकी डेथ हुई थी। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि ये चाइना के इतिहास में जाने माने राइटरों में से एक थे। तो इसलिए इसका आंसर जो है वो फर्स्ट है। क्वेश्चन नंबर 12 की बात कर ले, मेजी सरकार ने रिकॉर्ड बनाने और लिखने के लिए एक ब्यूरो की स्थापना करी थी। जैसे चाइना ने करी थी, ऐसी मेजी गवर्नमेंट ने जापान के अंदर करी थी। और उन्होंने स्थापना कब करी थी इसकी, तो आप देख सकते हैं 1869 में करी थी। तो इसलिए 1869 इसका आंसर है, सी इसका आंसर है। मेजी गवर्नमेंट ने अपने रिकॉर्ड्स को बनाने के लिए ब्यूरोक्रेट्स बनाया था, ब्यूरोक्रेसी बनाई थी, उसकी स्थापना 1869 में करी थी। Question number 13, who helped to establish the development of Oriental study in the Kyoto in 1947? That means देखो, डेवलपमेंट और ओरिएंटल स्टडी, ओरिएंटल स्टडी का मतलब होता है हमारे प्राचीन सभ्यताओं का पढ़ने के लिए एक विभाग बनाना, और उसकी स्थापना क्योटो के अंदर 1917 के अंदर हुई, सात में हुई थी। एक्चुअली ओरिएंटल स्टडी हमारे भारत में भी बनाई गई थी, पर आज़ादी के बाद में आ, फोकस किया गया था और अंग्रेजों ने इसकी शुरुआत कहीं ना कहीं 1835 से पहले ही कर दी थी हमारे भारत में। लेकिन क्योटो के अंदर 1907 में हुई थी, तो इसकी स्थापना करी किसने थी? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इन्हें क्या कहते हैं, नियान नी, नेटो कोनन बोलते हैं। असल में इन्हें नेटो कोनन भी बोलते हैं और इनको दूसरे और नाम से जाना जाता है। जापान के अंदर इन्हें नेतो तो तोराजीरो बोलते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा अजीब सा नाम है भाई, मैं नहीं पढ़ पा रहा, उसके लिए सॉरी। लेकिन इन्होंने 9 अप्रैल इनका बर्न है और इन्होंने 1907 के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ ओरिएंटल स्टडी की स्टैब्लिशमेंट कर दी थी। सो now question number 14 की बात कर लें, मार्को पोलो असल में है कौन? तो आप देख सकते हैं Marco Polo early time period पे एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने चाइनी चाइनीज़ कल्चर से लिखने की कला अपने इटालियन के अंदर लेके गए थे वो। That means पहले व्यक्ति थे मार्को पोलो, एक तरीके के मैं बोल सकता हूँ इटालियन ट्रैवल थे वो, ठीक है, इटालियन ट्रैवलर थे जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे घूमते थे। और मार्को पोलो एक पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चाइना से लिखने की कला अपने इटालियन लेके गए।
और बाद में गुटेनबर्ग ने वहाँ पे प्रिंटिंग मशीन बनाई और फिर बाद में जाके बाइबल पहले प्रिंटिंग बुक बन पाई थी। तो काफ़ी लंबा सफ़र था लिख लिखने का जो भारत में भी आया था, लेकिन मार्को पोलो एक पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चाइना से इस चीज़ को दूसरे प्लेस पर लेके गए थे। तो 14 का आंसर जो है वो डी है। क्वेश्चन नंबर 15 की बात कर ले, चीन के अंदर प्रमुख जातियां कौन-कौन सी है? जैसे अपने भारत के अंदर आप बोल सकते हैं कि जातियां बहुत अलग प्रकार के, पर हिंदुज़म धर्म जो है डोमिनेंस पे। ऐसी चीन के अंदर बहुत सारी जातियां रहती है वहाँ पे, लेकिन सबसे ज़्यादा समूह एक प्रमुख की बात करें हम, सबसे ज़्यादा रहते कौन से हैं चीन के अंदर, तो आप देख सकते हैं हान डायनेस्टी के लोग सबसे ज़्यादा यहाँ पे राज करते हैं। आप यहाँ पे मैप में भी देख सकते हैं हान डायनेस्टी की परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन कितनी है, जो 2010 तक तो बता रखा है, 2011 के बाद 2021 के नए आंकड़े आने हैं, लेकिन 2010 के आंकड़ों के अनुसार कम से कम संख्या में 91.9% है। तो आप ये देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से हान डायनेस्टी की जातीय समूह का एक ग्रुप है। क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं, चाइना के अंदर चाइनीज़ लैंग्वेज के अलावा चाइना के अंदर और कौन सी भाषा बोली जाती है? जैसे अपने भारत के अंदर हिंदी एक मात्र लैंग्वेज है, लेकिन उसके अलावा भी ऐसी बहुत सी लैंग्वेजेस है, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, पंजाबी, है ना, बहुत सारी ज़ुबानी है जो बोली जाती है भारत के अंदर, क्योंकि वी आर सेकुलर. पर चाइना के अंदर चाइनीज़ लैंग्वेज के अलावा और ऐसी लैंग्वेज है जो बोली जाती है, जैसे आप क्या-क्या बोलते हैं, तो इसका सही आंसर ए, बी, सी या डी है। तो सही मायने में ए और बी दोनों ही इसके आंसर सही है। Can कैंटोजीन एंड संघाई करके दो एक ऐसी लैंग्वेज, स्टैंडर्ड लैंग्वेज है जो आज भी वहाँ पे चाइनीज़ के अलावा बोली जाती है अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट इलाके के अंदर। दैट is why इसका आंसर जो है वो सही है। अगर ऑप्शन के अंदर आपका ये ऑप्शन ना मिले और आपको इन, इन दोनों में से कोई एक मिल जाए तो आप उस पर भी टिक कर सकते हैं। चेनगपा करके एक लैंग्वेज है, लेकिन वो ज़्यादा नहीं बोली जाती एज कंपैरिजन इन दोनों लैंग्वेज के, तो इसीलिए इसका सही आंसर डी है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें, ईस्टर्न चाइना के अंदर कौन सा ऐसा फूड है जो खाया जाता है और बहुत ज़्यादा फेमस है? तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पे ईस्टर्न चाइना के अंदर असल में सही मायने में चावल और गेहूँ सबसे ज़्यादा बना के खाया जाता है। असल में वहाँ की सबसे मनपसंद चीज़ों में से चावल ज़्यादा है, गेहूँ हम भी खाते हैं, लेकिन चा, चावल और गेहूँ दोनों ही इम्पॉर्टेंट है जो ईस्टर्न चाइना के अंदर सबसे ज़्यादा खाया जाता है। सेवनटीन का आंसर इसलिए डी है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, चार प्रकार के जो सबसे अच्छे फूड पाए जाते हैं उनमें से सबसे फेमस किस जगह का फूड माना जाता है? असल में साउथ में, ईस्ट में, वेस्ट में और नॉर्थ के अंदर सभी के अंदर कैंटोनीज भोजन बनाया जाता है, कैंटोनीज भोजन। लेकिन सही मायने में वहाँ पे नॉर्थ के अलावा साउथर्न पार्ट ऐसा है चाइना का जहाँ पे सबसे प्रसिद्ध भोजन हमें देखने को मिलता है। तो कौन सा वो भोजन है आप फाइंड आउट कर सकते हैं, हमें कमेंट कर सकते हैं कि चाइना के अंदर साउथ के अंदर ऐसा कौन सा फूड बनता है जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करेंगे, होशुगु, कोश, कोशु और शिकागो और हाइकोदो ऐसे नाम हैं, ये जापान के अंदर हैं, लेकिन ये किस नाम की वजह से फेमस है या किस वजह से फेमस है? तो जापान के अंदर एक तरीके के आइसलैंड है, एक द्वीप देश है जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, आप ये देख सकते हैं। होकोंशु बोल रखा है इसको, हाइकोदो इसको बोल रखा है, शिकागो इसको बोल रखा है, है ना। और यहाँ पे किशोतो भी बहुत ज़्यादा फेमस है, तो इसीलिए ये जापान के आइसलैंड है जो उस टाइम पीरियड पे क्या अभी भी बहुत ज़्यादा फेमस है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करें, जापान असल में कहाँ स्थित है? तो जापान एक ऐसे प्लेस पे स्थित है जो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव अर्थक्वेक जोन है, जहाँ पे हमेशा ज़्यादातर चांसेस रहते हैं कि वहाँ पे भूकंप आएंगे ही आएंगे। इसलिए आप जापान के घर देखेंगे तो ऐसे बनाए गए हैं जो झुक जो भूकंप के झटकों को बहुत आसानी से झेल सके और उनको कोई ज़्यादा नुकसान ना हो, इसलिए इसका आंसर जो है वो ए है। असल में वैसे तो जापान जो है वो कौन से कॉन्टिनेंट का पार्ट है, कौन से महाद्वीप का पार्ट है, ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है, बट इस पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन ज्योग्राफी में आ जाएगा, लेकिन एक मैं कह सकता हूँ कि हिस्ट्री में नहीं। तो अगर आप ज्योग्राफी के स्टूडेंट हैं, अगर आप वो भी एमसीक्यू सीरीज़ देखना चाहते हैं तो भाई हम उसके ऊपर भी वीडियोस बना रहे हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। आपको आई बटन के ऊपर या साथ में आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, दैम्यो नामक शासन के अधीन जापान ने कुछ इलाके डोमिनेंस करने के लिए दिए गए थे। तो ऐसे कितने डोमिनेंस इलाके थे जो दैम्यो लोगों को दिए गए थे? 200, 250, 240, 210, 230 दे रखे, लेकिन 250 250 प्लेसेस को बांटा गया था पूरे जापान में और दैम्यो को दिया गया था। असल में दैम्यो एक वेल्दी लैंड ऑनर लोग होते हैं जो राजा के अंडरटेकिंग में होते हैं और राजा का शासन चलाने में मदद करते हैं, ठीक है ना। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट था। अब यहाँ पे दूसरी बात करेंगे 22 की। सिक्सटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड में जापान के अंदर एक ऐसा सिस्टम चलाया गया था और ये कहा गया था कि तलवार रखने की प्रथा कि सिर्फ कुछ सिलेक्टेड ही कैटेगरी के लोगों के पास होगी। जैसे अपने भारत के अंदर था क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य और उसके बाद क्या कहते हैं हमने बनाए थे, ये चार सिस्टम बनाए थे हमने, और कहा था कि पढ़ने का अधिकार सिर्फ ब्राह्मण को होगा, क्षत्रियों का काम होगा कि वो लड़ेंगे, वैश्यों का काम होगा कि वैश्य का काम होगा कि व्यापार करेगा, शूद्रों का काम होगा कि वो सभी लोगों की देखभाल करेगा। लेकिन जापान के अंदर ये भी सिस्टम बनाया गया था और कहा गया था तलवार रखने का अधिकार सिर्फ कुछ सिलेक्टेड कैटेगरी के लोगों को होगा। वो सही आंसर है बी समुराई। समुराई वर्ग ऐसा वर्ग था जो जापान के अंदर वॉरियर कहलाता था और ये समुराई जो लोग थे वो दैम्यो की और साथ में जो वहाँ के राजा होते थे एम्परर, उनकी रक्षा करने के लिए इनके पास तलवार होती थी। लेकिन नॉर्मल नागरिक जो लोग होते थे उनके पास किसी भी प्रकार की तलवार नहीं होती थी। क्वेश्चन नंबर 23, भारत से जापान किस आ, किस लग्जरियस सामान का आयात करता है? दैट मीन्स यहाँ पे which luxury item did Japan import from the India. तो इंडिया से वो क्या खरीदता है भाई? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ टेक्सटाइल कपड़ा है, तो इसलिए इसका आंसर जो है वो सी है। ये जीके बेस्ड क्वेश्चन भी हो सकता है। 24 की बात करें, चीन से जापान ने कौन सी लग्जरियस सामान आयात किया है? ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, तो ये सिल्क है, क्योंकि सिल्क जो था उस टाइम पीरियड पे जो जापान था वो मंगाता था। जापान ने बाद में फिर अपनी कंट्री के अंदर भी देख सकते हैं दूसरे ऑप्शन में चीज़ें उगानी चालू करी थी। क्वेश्चन नंबर 25, रेशम के आयात को कम करने के लिए तुकागावा परिवार ने क्या किया था? ये मैंने क्वेश्चन पहले ही बताया था। असल में उन लोगों ने क्या करा कि अपने ही कंट्री के अंदर, अपने ही कंट्री के अंदर रेशम उद्योग का विकास किया और असल में उन्होंने उसे निषेचन करके एक उद्योग था और उन्होंने उस चीज़ को डेवलप करना चालू करा। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट ये था कि तुकागावा परिवार कहाँ से बिलोंग करता है, आपको ये पता करना है कि चाइना से बिलोंग करता है या जापान से बिलोंग करता है। अगर आपको पता है, आपने हमारी वीडियो देखी है तो देन कमेंट करिएगा, हमें बताइएगा। निषेचन एक तरीके का रेशम ही होता है जो उस टाइम पीरियड पे उगाया जा रहा था दैम्यो परिवार, वो तुकागावा के परिवार ने। क्वेश्चन नंबर 26, अब यहाँ पे जे, जेनी जेनीज करके एक चीज़ है, जेनीज करके एक कहानी है और वो लिखी किसने थी? ये बहुत बड़ी लव स्टोरी थी जो उस टाइम पीरियड पे लिखी गई थी और ये बहुत फेमस हुई थी। और ये लिखी किसने थी? तो आप देख सकते हैं इनका नाम मुरासाकी शिकिबू है ना, ये नाम है इनका, थोड़ा सा अजीब सा है। वाई मुरासाकी शिकिबू इम्पोर्टेंट? क्योंकि ये कम से कम 19978 टोक्यो जापान में लिखी गई थी और ये उस टाइम पीरियड पे जापानीज राइटर लेडी थी जिन्होंने लिखा था, who was the author of Genji Monogatari. ये एक नाम है भाई, इनके लिए लिखी गई थी। द टेले ऑफ, वो एक कहानी है गे, आ, क्या कहते हैं यहाँ पे जेनजी की, generally considered the greatest work of Japanese literature and thought to be the world oldest full novel. इसीलिए ये नोवेल बहुत फेमस थी, एक लव स्टोरी बेस्ड थी। ये क्या थी, अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो आप बता सकेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अब बात करते हैं सेवन की। In which year a movement force forcefully remove the Shogun from the power.
दैट मीन्स किस वर्ष ऐसा हुआ था कि शुगनों को, शुग्न लोगों को सत्ता से हटा दिया गया था और तुकागावा परिवार वहाँ पे कैप्चर कर लिया गया और तुकागावा परिवार काफ़ी समय से फिर वहाँ पे राज करने लग गया था। तो असल में ये बात हुई थी 1868 के टाइम पीरियड में, जिस समय पे तुकागावा परिवार जो थे उनके सदस्य ने सुगनों की स्थिति संभाली थी और ये इस टाइम पीरियड तक वॉर चल रहा था। और फिर बाद में आप देख सकते हैं उन्होंने काफ़ी सालों तक, लगभग 1867 तक इन्होंने राज किया था और उसके बाद दूसरे लोग आए थे। सो that is why इसका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने वो क्वेश्चन आपसे पूछा है कि तुकागावा परिवार कहाँ से बिलोंग करता है, उसका आंसर ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग एमसीक्यू आपके लिए निकाले जाते हैं। टोक्यो का मतलब क्या होता है? टोक्यो क्योंकि जापान के अंदर है और टोक्यो का मतलब क्या होता है भाई? टोक्यो का मतलब होता है ईस्टर्न राजधानी, दैट मीन्स पूर्वी राजधानी, ईस्टर्न कैपिटल। ओके, तो इसका आंसर ये है ए। क्वेश्चन नंबर 29, जापान की सरकार ने फुकाको होको हाई ये एक चीज़ लॉन्च करी थी, तो इसका नीति का मतलब क्या था? अब क्योंकि ये जापानीज लैंग्वेज में लिखा हुआ है तो हिंदी में सरल शब्दों में से बनाया गया था। दैट मीन्स ऐसी कंट्री जो अमीर हो और मजबूत सेना हो। तो इस हिसाब से आप देखेंगे कि समृद्ध सेना और मजबूत सेना। अब यहाँ पे दूसरा आंसर है अमीर देश मजबूत सेना, तो थोड़ा सा अलग-अलग दिया हुआ है। दैट is why इसका आंसर सी है, रिच कंट्री स्ट्रॉन्ग आर्मी। ठीक है, और ये जापान ने उस समय पे लॉन्च किया था। किस वर्ष में लॉन्च करा था ये स्लोगन, आप उसे फाइंड आउट करिएगा। क्वेश्चन नंबर 30, जापान के अंदर हम लोग नेशनल हॉलिडे मनाते हैं। जैसे भारत के अंदर हम 2 अक्टूबर आ, उस दिन ड्राई डे मनाया जाता है, हम बोलते हैं कि गांधी जी का जन्मदिन है 2 अक्टूबर के दिन। ऐसे ही जापान के अंदर किसके दिन नेशनल हॉलिडे होता है? तो नेशनल हॉलिडे वहाँ पे सही मायने में वहाँ के जो एम्परर थे उनके नाम पे मनाया जाता है नेशनल हॉलिडे आज भी। तो आप ये देख सकते हैं एम्परर यहाँ पे आई आई खियांतो लिखा हुआ है इनका नाम। अब ये कैसे पढ़ते हैं आप उन्हें देख लीजिए भाई। तो फाइनली क्या कहते हैं, हमने 30 क्वेश्चन जो है वो ख़त्म करे हैं एमसीक्यू के, बहुत बड़ा चैप्टर था ये। अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की एमसीक्यू सीरीज चाहिए तो भाई हमें क्वेश्चन का कमेंट ज़रूर करिएगा। साथ में हमने जो आपसे चीज़ें पूछी है वो भी कमेंट करिएगा। This is it in this video and let's meet another video, और हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ अब जल्द ही मिलेंगे। तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब भी बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।